दोस्तों आज मैं आपको टॉप फाइव बवाल एंड्रॉइड ऐप्स के बारे में बताऊंगा जो बिल्कुल न्यू application है। आपको एक बार ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। सभी application का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं पहली application की, इसका नाम है J Touch. जैसे आप इसे ओपन करेंगे आपसे जो भी परमिशन मांगेगा सभी परमिशन को अलाउ कर देना है, इस सेटिंग को ऑन कर देना है। जैसे आप इस application को एक्टिवेट कर लेंगे तो आपके मोबाइल की स्क्रीन पर इस तरह का एक बबल आ जाएगा। आप देख सकते हैं, आप इसे कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों अगर मैं इस पर एक सिंगल टैप करूंगा तो आप देखेंगे यहां पर जो रिसेंट ऐप थी वो ओपन हो चुकी है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहां पर अगर मैं डबल टैप करूंगा तो दोस्तों आप देखेंगे नोटिफिकेशन पैनल ओपन हो चुका है। अगर मैं लॉन्ग प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे यहां पर स्क्रीनशॉट हो चुका है। ठीक है, इसी तरह से दोस्तों अगर मैं स्वाइप डाउन करता हूं तो आप देखेंगे यहां पर कई सारे फीचर्स आ चुके हैं जिन्हें मैं आसानी से यूज कर सकता हूं। जैसे कि आप देख सकते हैं वाईफाई है, यहां पर पावर बटन है, आप देख सकते हैं। इस तरह से दोस्तों आपको इस बटन पे सिर्फ एक बार स्वाइप डाउन करना है तो आपके सभी फीचर्स यहां पर आ जाएंगे जो टॉगल्स है जिन्हें आप यूज भी कर सकते हैं। अगर आप स्वाइप राइट करेंगे तो दोस्तों रिसेंट ऐप ओपन हो जाएगी। अगर आप स्वाइप लेफ्ट करेंगे तो दोस्तों बैक आ जाएंगे आप होम स्क्रीन पर। इस तरह से आप कई सारे फीचर्स यहां पर ऐड कर सकते हैं। इस application के अंदर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं single tap, double tap, swipe down, swipe up, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं जो आपकी पसंद है वो आप सेट करके इन फीचर्स को यूज कर सकते हैं। एक बार जरूर से ट्राई कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों दूसरी application का नाम है Forward Missed Notification. इस application की मदद से आप एक मोबाइल के सभी नोटिफिकेशन दूसरे मोबाइल पर मंगवा सकते हैं। अगर आपके पास दो मोबाइल है और आप चाहते हैं जो आपका मेन मोबाइल है उस पर जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं वो आपके दूसरे मोबाइल पर भी आना चाहिए, तो ऐसी सेटिंग आप कर सकते हैं इस application की मदद से। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं 10-12 साल के, एंड्रॉयड फ़ोन भी यूज़ करते हैं और आप देखना चाहते हैं दिन भर उनके मोबाइल पर किसका इनकमिंग कॉल आता है, कौन कौन से नोटिफिकेशन आते हैं, किस application में आते हैं, तो ये दोस्तों application आपको उनके मोबाइल में डाउनलोड करके सेटअप कर देना है। अब उनके मोबाइल पर जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे सभी आपके मोबाइल पर भी आपको दिखाई देंगे। मोबाइल नंबर भी आप देख सकते हैं किसने उन्हें कॉल किया है। ठीक है, तो आपको ये application डाउनलोड कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर ग्रांट पर क्लिक करके नोटिफिकेशन एक्सेस की परमिशन दे देना है जो मैंने पहले से दे दी है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल एड्रेस ऐड कर देना है, जो आपका जीमेल अकाउंट है वो आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। ठीक है, जैसे कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पर अपना एक जीमेल अकाउंट ऐड कर दिया है। अब आपको यहाँ पर वो ईमेल एड्रेस ऐड करना है जो आपके दूसरे मोबाइल में है, जिस मोबाइल पर आप नोटिफिकेशन मंगवाना चाहते हैं वो ईमेल एड्रेस आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। तो मैं यहाँ पर एक ईमेल एड्रेस ऐड कर देता हूँ। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे डन पर क्लिक कर देना है। डन पर क्लिक करने के बाद आपको ओके करना है। यहाँ पर इन सभी सेटिंग को आपको ऑन रखना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग के आइकॉन पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों सेंड ईमेल आफ्टर जो लिखा हुआ है यहाँ पर आपको क्लिक करके इमीडिएटली यहाँ पर सेट कर देना है। इतनी सेटिंग कर लेना है आपको। अब मैं आपको यहाँ पर लाइव दिखा देता हूँ अपने मोबाइल पर कॉल करके। मैंने इस मोबाइल पर कॉल डायल कर दिया है। अब इस पर जो कॉल आएगा उसका नोटिफिकेशन इस मोबाइल पर भी दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉल आ चुका है। ठीक है, यहाँ से मैं कॉल को अभी रिसीव कर लेता हूँ। रिसीव करने के बाद यहाँ से मैं इसे कट कर देता हूँ। अब मैं इस application में जीमेल अकाउंट को ओपन करता हूँ, अपने जीमेल application को, तो आप देखेंगे यहाँ पर मुझे नोटिफिकेशन आ चुका है। अब मैं इसे ओपन करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर फ़ोन इमरान जियो और मोबाइल नंबर भी दिखा रहा है। तो इस तरह से दोस्तों जितने भी नोटिफिकेशन आएंगे व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, किसी का इनकमिंग कॉल आएगा तो आपको ईमेल के थ्रू यहाँ पर दिखा दिया जाएगा कि इस मोबाइल पर कौन-कौन से नोटिफिकेशन आ रहे हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट application है दोस्तों। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन को दबा दीजिए। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को Subscribe भी कर लीजिए। दोस्तों तीसरी application का नाम है Olauncher. ये काफ़ी यूनिक लॉन्चर है। अगर आप इसे अपने मोबाइल पर अप्लाई कर देंगे तो आपके मोबाइल की जितनी भी application के आइकॉन है सभी हाइड हो जाएंगे, सिर्फ application के नाम दिखाई देंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, कोई भी application अगर आपको ओपन करना है तो उसके नाम पर आपको सिंगल टैप करना है तो application ओपन हो जाएगी। आपको स्वाइप अप करना है और यहाँ पर अगर आप सर्च करेंगे तो भी यहाँ पर आपको application मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मैंने व्हाट्सअप टाइप किया, व्हाट्सअप आ गया। यहाँ पर आप आसानी से कोई भी application को ओपन कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने Instagram को ओपन किया, Instagram ओपन हो चुका है। तो ये काफ़ी मज़ेदार लॉन्चर है दोस्तों, बिल्कुल यूनिक है। अगर आपके दोस्त देखेंगे तो वो भी चौंक जाएंगे। आपको सेट डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करके इसे अपने मोबाइल के डिफ़ॉल्ट लॉन्चर पर सेट कर देना है। इसके बाद ये ठीक तरह से काम करेगा। काफ़ी यूनिक लॉन्चर है दोस्तों, एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए। दोस्तों चौथी application का नाम है All Notification Blocker. इस application की मदद से आप अपने मोबाइल पर आने वाले सभी नोटिफिकेशन को ब्लॉक कर सकते हैं, सभी इनकमिंग कॉल्स को ब्लॉक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मान लीजिए आप कोई गेम खेल रहे हैं या फिर कोई मूवी देख रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपको किसी भी तरह का कोई भी कॉल ना आए और कोई भी नोटिफिकेशन ना आए, तो ये application की मदद से आप ऐसा कर सकते हैं। किस किसने मैसेज किया है आप देख सकते हैं, किसने किसने कॉल किया है आप देख सकते हैं, लेकिन नोटिफिकेशन आपको दिखाई नहीं देगा होम स्क्रीन पर। आपको इस application को ओपन करना है, सभी परमिशन को अलाउ कर देना है, ऑटो स्टार्ट की परमिशन भी ऑन कर देना है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर आपको इसे एक्सेस नोटिफिकेशन की परमिशन को भी अलाउ कर देना है। इसके बाद दोस्तों ये application ठीक तरह से काम करेगी। अब यहाँ पर दोस्तों आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं कि कौन-कौन सी application का जो नोटिफिकेशन आप ब्लॉक करना चाहते हैं। आपको यहाँ पर application और कॉन्टैक्ट के ऑप्शन मिल जाते हैं। आपको यहाँ से सेटिंग को ऑन कर लेना है। जैसे ये सेटिंग आप ऑन करेंगे सभी नोटिफिकेशन ब्लॉक हो जाएंगे application के और कॉल्स के। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर दोस्तों अगर आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो कुछ सेटिंग्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो ये application दोस्तों एक बार जरूर से ट्राई कीजिए। अगर आपको कोई व्हाट्सएप पर मैसेज करता है तो मैसेज आपको आएगा, आप मैसेज देख पाएंगे। आपको कोई कॉल करता है तो यहां पर आपको मिस कॉल भी दिखाई देगा, लेकिन आपको ऊपर यहां पर नोटिफिकेशन नहीं आएगा, यानी आपको किसी भी तरह का डिस्टर्ब नहीं होगा। आप आसानी से गेम खेल सकते हैं, मूवी देख सकते हैं, कोई भी नोटिफिकेशन आपको होम स्क्रीन पर दिखाई नहीं देगा।
दोस्तों आखिरी application का नाम है Visualay. जैसे आप इस application को ओपन करेंगे, जो भी परमिशन मांगेगा सभी परमिशन को अलाउ कर देना है। इस सेटिंग के आइकॉन पर क्लिक करना है, इन दोनों ही सेटिंग को ऑन करना है और इस बटन पर क्लिक करके इस सेटिंग को भी यहाँ से ऑन कर लेना है। ये सेटिंग ऑन करने के बाद दोस्तों जब भी आप अपने मोबाइल पर कोई भी एम पी थ्री सॉन्ग सुनेंगे या फिर यूट्यूब पर वीडियोज़ देंगे तो आपके मोबाइल के कॉर्नर पर काफ़ी कूल और काफ़ी कमाल का एनिमेशन शो होगा, जो कि देखने में काफ़ी कूल लगता है, काफ़ी कमाल का लगता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप इसे डिज़ाइन को चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिज़ाइन चेंज करने के ऑप्शन मिल जाते हैं। इस तरह से ये application काम करता है। आपका मोबाइल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगा। जब भी आप कोई गाना सुनेंगे, आपके दोस्त देखेंगे तो आपसे एक बार ज़रूर पूछेंगे। तो ये थे दोस्तों टॉप फाइव बवाल Android Apps. अब इनमें से कौन सा application आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.